दोस्तों आज की शूडियो में आपको बताने वाला हूँ कि डीजे चैनल मोईटाइस कैसे होंगे 2020 में दोस्तों कि आपका डीजे चैनल है और उससे कुछ भी इंकम नहीं हो रही है तो आप भी डीजे चैनल को मोईटाइस ने एनेवल कराके लाग फोड़ों पैक कमा सकते है कि नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है मेट और आप देख रहे हैं टेक्नो हेल्फ पर यूट्यूब चैनल इसी तरह की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों हाली मैं यूट्यूब ने एक नई परिसी में आपको बताया था कि डीजे चैनल मोई डाइज नहीं होंगे तो क्या 2020 में हो सकते हैं और आपका यह कॉस्चन है तो जी हां दोस्तों बिल्कुल एनेवल हो सकते हैं किन-किन बातों को आपको फॉलू करना होगा दोस्तों मैं अहां पर आपको डेटेल्स में समझाने वाला हूँ तो अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आप भी अपने डीजे चैनल मोई डाइजिसन इनेवल करा सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने हैं इस पहले आपको बता दूँ चैनल पढ़ना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना इसी तरही की इंट्रेस्टिंग और हैलफुल वीडियो आपको इस चैनल पर देखने को मिलती ही रहेगी और वीडियो को लाइक जरूर कर देना क्योंकि मुझे पता सलसा कि मेरी बन करते हैं तो डीजे चैनल के जो नाम रहते हैं हम लोग उसी पर गलती कर देते हैं तो आपको किस प्रकार के नाम रखना है मैं आपको बता देता हूं एक्जाम्पल के तौर पर मैं बता देता हूं जैसे मेरे नाम अमित है तो मैं हम पर अमित म्यूजिक प्रोडक्शन रख करक सकता हूं इसी टाइप के आपको नाम रखना है ध्यान रहे मतलब आपके चैनल के नाम में डीजे सब्सक्राइबर पूरा कर लेते हैं पर उनका चैनल जो है रिविव्यू पर जाता है तो यूट्व जो उनका नाम पढ़ता है डीजे लिखा रहता है तो वहीं से डिस एप रूप कर देता है क्योंकि दोस्तों यूटूब ने पहले ही बता है कि डीजे चैनल जो हैं मॉनिटाइज नहीं किया जा सकते हैं क्योंकि वो दूसरी कंपनी के जो सौंग हैं उनको मिक्स करके रिपलोड करते हैं उनका खुद का कंटेंट नहीं होता है दोस्तों मानता हूं कि बहुत महनत लगती है क्योंकि मैं भी एक डीजे रिमिक्सर हूं तो आपको सिंपली में एई, क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ, आपको अपने चैनल करना है, डीजे पैसे बिल्कुल नहीं रखना है, अगर रखे हो तो आप चेंज कर दीजिए, दोस्तों आप सेकेंड बात करते हैं, कि डीजे चैनल जो हमोनिटाइज कैसे होगा, च हुषपूरी जो सौंग है, राजिस्थानी सौंग है, इनको बिल्कुल भी यूज नहीं करना है, अगर आप इनका यूज करते हैं, यह आपको कॉपी राइट कलेम आया हो या ना आया हो, आपका चैनल मोईटाइज नहीं किया जा सकता, तो दोस्तों आप सोच रहे होगे क किस प्रकार के वीडियो अप्लोड करेंगे, दोस्तों मैं आपको यहां पर बता दीना चाहता हूँ कि आप कॉंपेडीशन सौंग जो बनते हैं, आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, जो कॉंपेडीशन सौंग हैं, आप उस तरह की के सौंग क्रेट करके, आप यूट तुरंत पहचान में आजाता है कि यह कॉपी राइट है कि नहीं दोस्तों आपसे निवेदन करना चाहूंगा कि बिल्कुल भी आप कॉपी राइट का यूज ना करें तो ही अच्छा है दोस्तों आपको खुद का कंटेंट बनाएए भले ही हफते में दो इससे तीन वीडियो लाइए लेकर खुद की लाइए तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज के वीडियो आपको पसंद आये हुगा दोस्तों आप चाहते हैं कॉम्पीटीशन सौंग कैसे बनाते हैं तो आप हमें कर्मेंट कर दीजिए मैं इस पर आपको फुल टोटोरियल दे दूंगा दोस्तो आप यूटीव पर भी सर्च कर सकते हैं हजारों वल्की लागों की संख्या में आपको कॉम्पीटीशन सौंग देखने को मिल जाएंगे तो जाइए और यूटीव पर सर्च कर यह कॉम्पीटीशन सौंग करता हूं दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी वी पहली वार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए तो मिलता हो नेक्ष्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स वर वाचिंग एंड टे क्यार बाइए